हेलो दोस्तों, मैं बिलाल आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel study with Bilal sir में। और आज हम आपके सामने लेकर आए हैं GS की कक्षा। जी हाँ दोस्तों, GS की कक्षा लेकर आए हैं जो हमारे सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए समान रूप से उपयोगी है। और इस सेगमेंट में आज हम आपके सामने पॉलिटी यानी जिसे हम राज्य व्यवस्था यानी भारतीय राज व्यवस्था के नाम से जानते हैं, और इस राज्य व्यवस्था को हम समाप्त करेंगे बिल्कुल कितने घंटों में, 60 घंटों की वीडियो में। तो आप लगातार मेरे साथ बने रहिए और मैं आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए हम वीडियो पर चलते हैं। और आज बात करने वाले हैं ब्रिटिश शासन यानी भारतीय संविधान का ऐतिहासिक आधार। भारतीय संविधान के ऐतिहासिक आधार के पर बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ब्रिटिश शासन काल को हम दो बराबर भागों में बांटते हैं, यानी एक भाग 1773 से लेकर 1858 तक चलता है, यानी 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के बाद से लेकर 1858 के भारत शासन अधिनियम तक। दूसरा भाग हम बात करेंगे 1858 से लेकर 1947 यानी ताज का शासन। एक भाग को हम कहते हैं कंपनी का शासन और दूसरे भाग को हम क्या कहते हैं, ताज का शासन यानी क्राउन का शासन। यहाँ बात मैं आपको बताते चलूंगा कि जो भारत में जो संवैधानिक विकास है वो कोई एक साथ विकास नहीं हुआ है और ये धीरे धीरे विकास हुआ है, जिसे हम कहते हैं क्रमिक विकास। और इसी क्रमिक विकास में ब्रिटिश सरकार द्वारा ऐसे अनेकों अधिनियम बनाए गए, ऐसे अनेकों एक्ट बनाए गए जिसके माध्यम से हमारे संविधान की नींव पड़ी। और चूंकि ब्रिटिश सरकार अपने महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति के लिए हमारा आधुनिकीकरण कर रही थी, हमारे सामने पाश्चात्य शिक्षा को आगे बढ़ा रही थी। जब भारतीयों में पाश्चात्य शिक्षा के प्रति जागरूकता बढ़ी और उसी पाश्चात्य शिक्षा ने हमारे अंदर क्या भावना भरी, राष्ट्रवाद की भावना भरी। और उसी राष्ट्रवाद की भावना के बल पर हमने क्या किया, भारतीय संविधान की मांग रखी और अंततः हम 1947 में आजाद होते हैं और संविधान बना लेते हैं। तो चलिए बात करते हैं 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट की, जो न सिर्फ ब्रिटिश शासन के लिहाज से महत्वपूर्ण बल्कि भारतीय संविधान के लिहाज से काफी महत्वपूर्ण भी है। तो दोस्तों 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, इस एक्ट में क्या हुआ तो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों को नियमित और नियंत्रित करने का पहला कदम था। यानी इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि इससे पहले भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन नहीं था। दोस्तों शासन था। जैसे आप सभी पता हो कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी 1600 ईस्वी में भारत में आती है और इस 1600 ईस्वी में आने के बाद यानी जब महारानी एलिजाबेथ के माध्यम से इन्हें चार्टर प्रदान किया गया, एक व्हाइट पेपर प्रदान किया गया कि आप जाइए भारत पर शासन यानी व्यापार करने के माध्यम से व्यापार कीजिए। और इसी शुरुआत में 1757 की बात करें, 1764 की बात करें और 1765 यानी 1757 का प्लासी, 1764 का बक्सर का युद्ध और 1765 में ब्रिटिश सरकार पूरे यानी पूरी तरीके से भारत पर कब्जा कर लेती है, व्यापारिक रूप से, राजनीतिक रूप से, आर्थिक रूप से, पूरी तरह से। यानी बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी किसको प्राप्त हो गई? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। कब? 1765 में। यहाँ से आपका पहला प्रश्न ही बन जाता है कि ब्रिटिश सरकार ने बंगाल और बिहार और उड़ीसा की दीवानी कब प्राप्त की? 1765 ईस्वी में। अब बात करने वाले हम जहां से हमने बात की शुरुआत की थी, यानी रेगुलेटिंग एक्ट की। मैंने कहा था कि ये भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों को नियमित और नियंत्रित करने वाला पहला कदम था। इससे पहले तक ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार हुआ करता था, हालांकि एकाधिकार अभी भी था, लेकिन इस पर थोड़ा बहुत नियंत्रण ब्रिटिश सरकार ने रखना शुरू कर दिया ताकि वो अपने अधिकारों का दुरुपयोग ना कर सके। जो फायदा ब्रिटिश सरकार को मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पा रहा था, और फायदा के लिए ही ब्रिटिश सरकार ने नियंत्रण करने की शुरुआत कर दी। पहली बार किस एक्ट के माध्यम से? 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से। और केंद्रीय प्रशासन की नींव, यानी 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट की दूसरी विशेषता ये थी दोस्तों कि इससे भारत में केंद्रीय प्रशासन की नींव पड़ी। केंद्रीय प्रशासन के मतलब क्या होता है कि ब्रिटिश जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उस पर ब्रिटिश सरकार थोड़ा बहुत नियंत्रण रखने की शुरुआत कर देती है, यानी केंद्र के आधार पर तय कर दिया गया। बंगाल के गवर्नर का पद नाम बदल दिया गया दोस्तों। 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से पहले जो बंगाल का गवर्नर हुआ करता था उसका पद नाम बदल कर क्या कर दिया गया? गवर्नर जनरल कर दिया गया, राइट। तो अब गवर्नर जनरल कर दिया गया तो भारत के पहले बंगाल के पहले गवर्नर जनरल कौन हुए दोस्तों? तो लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग्स बंगाल के पहले गवर्नर जनरल हो जाते हैं। कब? 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से। इस एक्ट में एक और प्रावधान था दोस्तों कि कलकत्ता में 1774 में एक न्यायालय की स्थापना की गई। जी हाँ दोस्तों, याद रखना 1773 का एक्ट था और 1774 का साल था, यानी 1773 के एक्ट के माध्यम से 1774 में बंगाल में एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई और उस उच्चतम न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश और 3 अन्य न्यायाधीश हुआ करते थे। मुख्य न्यायाधीश से प्रश्न पूछा जाता है कि कलकत्ता उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन थे पहले, तो वो थे दोस्तों एलिजा एम्पे। याद रखना कौन थे? एलिजा एम्पे। ठीक है, अब यानी 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट क्लियर। ठीक है, अब बात करते हैं 1781। तो 1781 का जो एक्ट था दोस्तों उसे हम कहते हैं एक्ट ऑफ सेटलमेंट के नाम से। अब एक्ट ऑफ सेटलमेंट क्यों कहा जाता है? क्योंकि 1773 में जो भी कमियां थी नियमों में, नियमों के आवंटन में, अधिकारों की घोषणा में, उन सभी नियमों को सुचारू रूप से दोबारा सही करने के लिए एक्ट ऑफ सेटलमेंट लाया गया और उसी एक्ट ऑफ सेटलमेंट के माध्यम से पहली बार 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट को लागू किया गया। और पिट्स इंडिया एक्ट, जो पिट्स यानी ये जो पिट्स है वो किसके नाम पर पड़ा दोस्तों?
उस समय ब्रिटेन के सबसे युवा प्रधानमंत्री थे विलियम पिट। विलियम पिट के आधार पर ही इस एक्ट का नाम क्या पड़ा? पिट्स इंडिया एक्ट, राइट। तो 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट पड़ा, लाया क्यों गया? 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट की कमियों को दूर करने वाला, और इसे 1773 की कमियों को दूर करने वाला एक्ट भी बोला जाता है एक तरीके से। चलिए, इसमें क्या क्या विशेषता है, इसमें क्या परिवर्तन हुआ? तो भारत में ना बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन किया गया। बोर्ड ऑफ कंट्रोल यानी एक ऐसा संगठन जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी पर नियंत्रण करने वाला था, उसको कंट्रोल करने वाला था। इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है कि ब्रिटिश जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसका पूरा शासन समाप्त हो गया, नहीं। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का अभी भी व्यापार पर एकाधिकार था, लेकिन थोड़े थोड़े वो कंट्रोल करना यानी कंट्रोल करने की शुरुआत हो गई थी इसके माध्यम से, बोर्ड ऑफ कंट्रोल के माध्यम से, इसे आप गवर्निंग बॉडी भी कह सकते हो। तो यहां देखते हैं कि ब्रिटिश सरकार भारत में कंपनी के नागरिक, सैन्य और राजस्व संबंधी कार्यों पर पूर्ण नियंत्रण रखती थी। किसके माध्यम से? बोर्ड ऑफ कंट्रोल के माध्यम से। यानी ब्रिटिश सरकार का सैन्य, नागरिक और हम कहें राजस्व संबंधी ये सभी मामले पर नियंत्रण कौन रखता था? ब्रिटिश सरकार। किसके माध्यम से? इसी बोर्ड ऑफ कंट्रोल के माध्यम से, राइट। लेकिन ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास भी अधिकार था कि वह अपने अधिकारियों को चुन सकती थी, उन्हें विस्थापित कर सकती थी, उन्हें निकाल सकती थी। अधिकार भी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास मौजूद था, यानी अधिकार भी मौजूद था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास। लेकिन यहाँ से मैं आपको बताते चलूँ, यहाँ से धीरे धीरे अधिकार को कम करने की शुरुआत कर दी गई थी। इस अधिनियम के तहत पहली बार कंपनी के अधीन क्षेत्रों को ब्रिटेन के अधीन क्षेत्र कहा गया, यानी पहली बार। इससे पहले ब्रिटिश भारत में सभी क्षेत्रों को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का क्षेत्र कहा जाता था, लेकिन 1784 के एक्ट के माध्यम से पहली बार भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्र को क्या कहा गया? ब्रिटेन का क्षेत्र कहा गया। यानी अब पूरी तरीके से ब्रिटेन आधिपत्य करने वाला था, हुआ नहीं था, अभी शुरुआत हो चुकी थी, राइट। तो 1784 का एक्ट क्लियर, ओके। अब दोस्तों बात करते हैं इसी अधिनियम का में 1813 का चार्टर एक्ट। तो इससे पहले मैंने आपको बताया कि 1784 के एक्ट एक ऐसा एक्ट था जिसमें कंपनी ने शुरुआत कर दिया था, ब्रिटिश सरकार यानी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी पर नियंत्रण करने की शुरुआत 1784 में हुई। तो 1813 के एक्ट में क्या बदलाव आए? तो 1813 के एक्ट में बदलाव पहला था दोस्तों कि इसके माध्यम से कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार क्या कर दिया गया? समाप्त कर दिया गया। क्या कर दिया गया? व्यापारिक एकाधिकार समाप्त कर दिया। यानी अब कंपनी अकेली कंपनी नहीं थी जो ब्रिटिश जो ब्रिटिश भारत में व्यापार कर सकती थी। अब इसके अलावा अन्य कंपनियां भी भारत में व्यापार करने के लिए आने लगी। कौन कंपनियां? ब्रिटिश सरकार के माध्यम से जो ब्रिटेन द्वारा भेजी गई कंपनियां थी। यानी यहां आप कह सकते हैं कि कंपनी के एकाधिकार की समाप्ति। यहां पर एक फैक्ट मेरे दोस्तों, कंपनी के व्यापार के एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया, परंतु अभी भी चीन और चाय, समझ गए ना, चीन चाय, चा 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 नहीं करना आप है, मतलब चीन चाय, चीन और चाय पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का अभी भी एकाधिकार कायम था। यानी वाणिज्यिक व्यापार तो समाप्त कर दिया गया, लेकिन चीन और चाय इन दोनों पर कंपनी का एकाधिकार अभी भी कायम रहा। कब रहा? 1813 के चार्टर अधिनियम के माध्यम से भी, यानी अभी समाप्त नहीं हुआ। हाँ, एक तरह से हम कह सकते हैं पूरी तरह समाप्त नहीं हुआ था, लेकिन सिर्फ यही बचे थे दोनों, यानी चीन और चाय पर समाप्त नहीं हुआ, बाकी सब पर समाप्त कर दिया गया था। 1813 के अधिनियम की सबसे बड़ी विशेषता दोस्तों ये भी है कि इस अधिनियम के माध्यम से भारत में पहली बार शिक्षा के लिए 1 लाख का चेक प्रदान किया गया। किसके लिए? शिक्षा, यानी शिक्षा पर बहस। और किस शिक्षा का प्रसार? वो शिक्षा थी अंग्रेजी शिक्षा के प्रचार और प्रसार करने के लिए भारत में पहली बार 1 लाख रुपए का चेक प्रदान किया गया, परंतु 1 लाख को खर्च नहीं किया गया, ये चेक चेक ही रहा, राइट, याद रखना। इस 1813 के अधिनियम के में एक और महत्वपूर्ण विशेषता अगर मैं बताऊं तो वो थी दोस्तों, पहली बार भारत में ईसाई मिशनरीज, ईसाई मिशनरीज का मतलब क्या होता है? मिशनरीज उन्हें बोलते हैं जो धर्म का प्रचार और प्रसार करते हैं। तो इस एक्ट के माध्यम से ब्रिटिश सरकार ने भारत में ईसाई मिशनरीज को भेजा कि आप जाइए भारत में ईसाई का धर्म का प्रचार और प्रसार कीजिए। यानी पहली बार किस अधिनियम के माध्यम से भारत में ईसाई मिशनरीज आए? 1813 के अधिनियम के माध्यम से भारत में ईसाई मिशनरीज भारत में ईसाइयत का प्रचार और प्रसार करने के लिए आते हैं और इसके माध्यम से बहुत सारे चर्च और स्कूल और कॉलेज की स्थापना की जाती है। सेंट स्टीफन कॉलेज नाम पता आपको, सेंट थॉमस पता है, वो उसी माध्यम से स्थापना की गई थी। कब? 1813 के अधिनियम के माध्यम से। तो ये इस अधिनियम के ना कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट थे और यानी ये एग्जाम बहुत बार पूछा गया कि किस अधिनियम के माध्यम से भारत में शिक्षा पर प्रसार किया गया 1813 में। ईसाई मिशनरी बाद में कब आते हैं? 1813 अधिनियम के माध्यम से। कंपनी के का एकाधिकार कब समाप्त किया गया? चीन और चाय को छोड़कर 1813 में। और तो और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अलावा अन्य व्यापारिक कंपनियों को कब न्योता दिया गया भारत में? 1813 में। तो कुछ महत्वपूर्ण बातें थी और 1813 का अधिनियम भी I hope आप समझ गए होंगे। आगे बढ़े, अब बढ़ते हैं हम दोस्तों 1833 का चार्टर अधिनियम।
तो 1813 के बाद 1833 में आते हैं, तो यहाँ देखते हैं इसमें क्या क्या विशेषताएं थी इसकी। यानी ब्रिटिश भारत के केंद्रीकरण में इसे निर्णायक कदम माना जाता है। यानी यह अधिनियम ब्रिटिश भारत का केंद्रीकरण करने की दिशा में सबसे निर्णायक कदम सिद्ध होता है। और निर्णायक कदम कैसे, यानी अब ब्रिटिश भारत में क्या हो गया, ब्रिटिश भारत पर पूरी तरीके से अधिकार किसका हो गया दोस्तों, ब्रिटिश सरकार का हो गया। यानी 1833 के चार्टर अधिनियम के माध्यम से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का एक अधिकार पूरी तरह समाप्त कर दिया गया। अब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी पूरी तरीके से भारत में व्यापार करने में सक्षम नहीं थी और इसी के बाद एक पूरे व्यापार पर अधिकार किसका हो गया, ब्रिटिश सरकार का। यानी जो चीन और चाय यहाँ बची हुई थी, उस चीन और चाय के अधिकार को भी यहाँ पर समाप्त कर दिया गया। राइट, समझ गए। चलिए यहाँ पर एक महत्वपूर्ण परिवर्तन दोस्तों कि बंगाल के गवर्नर जनरल को क्या दिया गया, एक और पदनाम बदल दिया गया। यानी बंगाल के गवर्नर जनरल को अब पदनाम बदल दिया दोस्तों, भारत का गवर्नर जनरल। यानी जिस गवर्नर जनरल को, यानी जिस गवर्नर को हमने गवर्नर जनरल 1773 के अधिनियम में बनाया, उसी गवर्नर जनरल को, यानी बंगाल के गवर्नर जनरल को 1833 के अधिनियम के माध्यम से भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। और भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन होते हैं, लॉर्ड विलियम बेंटिंक। याद रखना, लॉर्ड विलियम बेंटिंक भारत के पहले गवर्नर जनरल है। और वॉरेन हेस्टिंग कौन है दोस्तों, बंगाल के पहले गवर्नर। याद रखना, बंगाल के पहले गवर्नर जनरल, या उन्हें पहले गवर्नर भी कह सकते हो आप, किसको, वॉरेन हेस्टिंग को। लेकिन लॉर्ड विलियम बेंटिंक कौन है, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल 1833 में। इससे में एक बहुत बड़ा चेंज था दोस्तों, इससे पहले बने या बनाए गए कानूनों को नियामक कानून कहा गया। यानी 1833 के चार्टर एक्ट के माध्यम से या उससे पहले बने कानूनों को हम नियामक कानून नाम से जानते थे। नियामक यानी रेगुलेट करने वाला, बस राह दिखाने वाला कानून कहा गया। लेकिन 1833 के बाद बनने वाले कानूनों को क्या कहा गया दोस्तों, एक्ट या अधिनियम। एक्ट और अधिनियम में मैं आपको बता दूं क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए भारतीय संसद जिस भी कानून को पास करती है और जब तक राष्ट्रपति उस पर शासन नहीं करता तब तक वो एक्ट नहीं बनता। और जैसे राष्ट्रपति उस पर क्या कर देता है, सिग्नेचर कर देता है, और सॉरी मैंने शासन बोल दिया था, तो राष्ट्रपति जैसे इस पर सिग्नेचर करता है वैसे वो क्या बन जाता है दोस्तों, एक्ट बन जाता है, कानून बन जाता है, लॉ बन जाता है। और वो एक्ट भारत में क्या हो जाता है, लागू हो जाता है। यानी संसद द्वारा पारित कानून पर जब तक राष्ट्रपति का शासन नहीं होता तब तक वो एक्ट एक्ट नहीं होता, और जैसे राष्ट्रपति का शासन हो जाता है वो क्या बन जाता है, एक्ट बन जाता है और कानून बनकर भारत में लागू हो जाता है। ठीक उसी प्रकार से 1833 से पहले बने कानूनों को क्या कहा गया, नियामक कहा गया, रेगुलेट कहा गया। यानी यहां देख सकते हैं ना, रेगुलेटिंग एक्ट कहा गया।
लेकिन 1833 के बाद बने कानूनों को कहा गया एक्ट कहा गया। यानी अब इस कानून पर ब्रिटिश पार्लियामेंट की पूरी तरह पकड़ थी और आप कह सकते हैं कि इस पर जो ब्रिटेन क्राउन था उसका सिग्नेचर हुआ करता था। तो अब ये एक्ट बन गया, यानी पहले नियामक कानून और अब एक्ट। चलिए इसके बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की व्यापारिक निकाय समाप्त। मैंने पहले कहा था ना कि 1833 के अधिनियम में पूरी तरह से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक अधिकार को यानी एकाधिकार को क्या कर दिया गया, समाप्त कर दिया। ऐसा नहीं है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी व्यापार नहीं कर रही थी, व्यापार कर रही थी, लेकिन जिसे कहते हैं ना कि मैं ही व्यापार करूंगा तो वो वाली बात समाप्त कर दी गई। अब औरों को भी मौका दिया गया कि नहीं आप जाइए, आप भी व्यापार करने में क्या है सक्षम है, हम आपको अधिकार देते हैं। तो ऐसा मत समझ लेना कि एक अधिकार समाप्त हो गया तो व्यापार समाप्त हो गया, नहीं, एक अधिकार समाप्त हो व्यापार भी जारी है। सिविल सेवकों के चयन के लिए खुली प्रतियोगिता का आयोजन शुरू करने का प्रयास किया गया। यानी 1833 के अधिनियम के माध्यम से भारत में सिविल सेवकों के लिए खुली प्रतियोगिता यानी ओपन चैलेंज, ओपन प्रतियोगिता को खुला करने का प्रयास क्या गया। सिविल सेवकों के चयन के लिए खुली प्रतियोगिता का आयोजन शुरू करने का प्रयास किया गया, पहली बार प्रयास किया गया, लेकिन चूंकि इसे बोर्ड ऑफ गवर्नर बॉडी यानी बोर्ड ऑफ कंट्रोल सहमत नहीं थे, इसलिए इसे लागू नहीं किया जा सका, लेकिन प्रयास किया गया था 1833 के अधिनियम के माध्यम से। अब हम बात करते हैं दोस्तों 33 के माध्यम से। अब हम बात करते हैं 1853 के चार्टर एक्ट 1833 क्लियर, जो महत्वपूर्ण बातें थी, बिल्कुल इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं इस अधिनियम की बातें करें तो। अब हम बात करते हैं दोस्तों 1853 का चार्टर एक्ट, यानी ये चार्टर एक्ट जो था दोस्तों आखिरी, यानी 1793, अगर हम बात करें 1779, आप सोच रहे होंगे मैं 73 के लिए लिख रहा हूँ क्योंकि 73 के पहले को हम रेगुलेट कहते थे, 73 के हम क्या कहते हैं रेगुलेट। चार्टर कब से बनना शुरू हुआ? 1793 से, यानी 1793, 1793 से शुरू हुए चार्टर एक्टों में 1853 का जो था, 1853 का जो एक्ट था वो अंतिम एक्ट था। आपसे पूछा जा सकता है कि ब्रिटिश पार्लियामेंट द्वारा, ब्रिटिश संसद द्वारा पारित चार्टरों में सबसे अंतिम चार्टर कौन है? तो सबसे अंतिम चार्टर कौन दोस्तों, कौन है? 1853 का चार्टर एक्ट। अब बात करते हैं इसमें क्या गया दोस्तों, सिविल सेवकों की भर्ती एवं चयन हेतु खुली प्रतियोगिता की शुरुआत कर दी गई। यानी पहली बार भारत में खुली प्रतियोगिता के माध्यम से सिविल सेवकों के चयन के लिए प्रतियोगिता शुरू की गई। आप जानते हैं सिविल सेवा कितनी बड़ी पोस्ट है, यानी आप ब्रिटिश सरकार के ऋणी हो या ना हो, लेकिन इस बात के लिए ब्रिटिश सरकार को आपको ऋणी होना पड़ेगा, क्योंकि वो हमें वो एक ऐसी सेवा देकर चले गए हैं जो दुनिया में आज सबसे अच्छी मानी जाती है, यानी सिविल सेवा, जिसको बनने का सपना भारत का हर एक युवा देखता है। वो कुछ बने ना बने लेकिन एक सपना जरूर देखता है, वो क्या बनेगा? सिविल सर्वेंट बनेगा। तो वो सेवा किसने दिया हमें? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया ने, ब्रिटिश सरकार ने दिया है। तो उसी सरकार ने कहा कि अब जो है ना भारतीयों को ब्रिटिश सरकार में काम करने का अधिकार दिया जाएगा, है ना। यानी अब कोई भी भारतीय ब्रिटिश में यानी ब्रिटिश शासन में काम करने के लिए क्या सक्षम हो पाएगा, ये इसी में पूरी बात की गई थी, यानी 1853 के अधिनियम में। इसी को पुख्ता करने के लिए एक समिति बनाई गई 1854 में, जिसकी अध्यक्षता करते कौन? लॉर्ड मैकाले। यानी मैकाले समिति का गठन कब किया गया? 1854 में। किस अधिनियम के माध्यम से? 1853 के चार्टर एक्ट के माध्यम से। और मैकाले समिति किससे संबंधित है? सिविल सेवकों की खुली प्रतियोगिता से, यानी सिविल सेवकों का चयन कैसे किया जाना चाहिए, उम्र कितनी होनी चाहिए। उम्र पहले क्या थी तो 18 वर्ष थी, फिर इसे घटा के फिर इसे 21 वर्ष कर दिया गया, फिर इसे घटा के 18 वर्ष कर दिया। तो एक अब सिविल सेवकों की उम्र कितनी होनी चाहिए, ये सब बात करने के लिए एक समिति का गठन किया गया, उसे हम क्या कहते हैं? मैकाले समिति। इसमें एक और बात है दोस्तों, केंद्रीय विधान परिषद में स्थानीय प्रतिनिधित्व प्रारंभ। पहली बार केंद्रीय विधान परिषद में स्थानीय प्रतिनिधित्व का यानी चयन करना शुरू किया गया। यानी आप कह सकते हैं केंद्रीय विधान परिषद में स्थानीय प्रतिनिधित्व का प्रारंभ किया गया। और इसमें जो ब्रिटिश सरकार अपने विधान परिषद में 6 सदस्य चुनती थी, उन 6 में से 4 कौन होते थे? प्रांतीय होते थे। इसमें अब अगर हम देखें तो इसमें बंगाल, आगरा, बिहार और उड़ीसा, ये 4 प्रांत थे जहां के सदस्यों को स्थानीय प्रांतों में शामिल किया गया। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में देख लिया कि कंपनी का शासन 1773 से लेकर 1853 तक। 1858 की हम बात करेंगे कब? अगले वीडियो में। यानी आप तैयार रहिए 1858 से लेकर 1947 तक के पूरे एक्ट को देखने में, अधिनियमों को समझने में। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए कि आप और क्या इसमें पढ़ना चाहते हैं, ताकि मैं अपने आने वाले नेक्स्ट वीडियो में उस विषय को कंप्लीट कर सकूं। धन्यवाद।